हेलो दोस्तों, welcome to CENTUM ACADEMY YouTube channel. तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं INVERSE TRIGONOMETRIC FUNCTION पे एक सवाल। तो दोस्तों आइए सवाल पढ़ते हैं क्या है। The product of all values of x satisfying the equation sine inverse of cos of some function is equal to cot of cot inverse of some function plus pi by 2. तो दोस्तों हमें बेसिकली उन सारे x वैल्यूज की प्रोडक्ट निकालनी है जो कि इस पर्टिकुलर INVERSE TRIGONOMETRIC FUNCTION equation को सेटिस्फाई करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कुछ प्रॉपर्टीज की। हम लोगों ने देखा है INVERSE TRIGONOMETRIC FUNCTION में कि जब भी आपका trigonometric ratio of trigonometric ratio inverse of some value होती है, ठीक है, यहाँ पे मैं टी आर लिख रहा हूँ क्योंकि ये टी आर कुछ भी हो सकता है, साइन हो सकता है, कॉस हो सकता है, टैन हो सकता है, सीक कोसीक कॉट कुछ भी हो सकता है। तो trigonometric ratio of trigonometric inverse of x will always be x, provided x is in the domain, x is in the domain of that inverse trigonometric function. जी हाँ, तो दोस्तों यहाँ पे cot of cot inverse कुछ इसी प्रकार की प्रॉपर्टी को यहाँ फॉलो करेगा और आप सबको मालूम है कि cot inverse का जो डोमेन होता है वो ऑल रियल नंबर्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं मान के चल रहा हूँ कि ये जो हमारा x है वो ऐसा नंबर है ताकि ये रियल रहे, that means my x should not be zero for sure, ठीक है, x हमारा जीरो नहीं होना चाहिए। तो आइए, तो जो राइट साइड है, right side of the equation, सबसे पहले मैं राइट हैंड साइड को लिख लेता हूँ। Right side of the equation बन के आएगा 2 minus eighteen mod x by nine mod x plus pi by two, ठीक है, यहां तक तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए अब बढ़ते हैं लेफ्ट हैंड साइड की ओर। तो लेफ्ट साइड में मैं क्या करूंगा, सबसे पहले साइन इनवर्स ऑफ कॉस। तो दोस्तों आइए यहां पे देखते हैं छोटी सी एक और property, sine inverse of cos of something, ठीक है, मैं क्वेश्चन मार्क लिख रहा हूं क्योंकि कुछ भी हो सकता है। It can be written as pi by two minus cos inverse of cos of the very same thing, ठीक है। तो मैंने साइन इनवर्स को बेसिकली, uh, कॉस इनवर्स में कन्वर्ट कर लिया by using the complementary angle property, right, क्योंकि हम सब जानते हैं कि sine inverse of x plus cos inverse of x का जो सम होगा वो हमेशा पाई बाय टू ही होगा। ओके, ऑफ कोर्स जो x है हमारा वो हमारे डोमेन में लाई करना चाहिए, साइन इनवर्स और कॉस इनवर्स के डोमेन में लाई करना चाहिए, which is minus one to one, ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये रिप्लेसमेंट कर देता हूं अपने क्वेश्चन में। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले तो मैं पाई बाय टू और पाई बाय टू को अलविदा कहना चाहूंगा, यहाँ पे दोनों कैंसिल हो जाएंगे दोनों तरफ से। अब दोस्तों यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज निकल के आती है। बहुत सारे बच्चों को ये लगता है कि कॉस इनवर्स कॉस थीटा हमेशा थीटा होता है। जी हाँ, ये बहुत बड़ी गलती वो करते हैं। ये थीटा नहीं होता है, ये हमेशा थीटा नहीं होता है। ये थीटा तभी होता है जब ये थीटा हमारा जीरो से पाई के बीच में लाई करता है। जी हाँ, तो अब हम cos inverse cos of this particular function, ये पूरा जो फंक्शन है इसमें हम सिर्फ ये फंक्शन लिख के नहीं ला सकते क्योंकि हमें ये नहीं मालूम है कि इस फंक्शन का रेंज क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे cos inverse cos of this entire function which I have circled, उसका आंसर जानने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि ये जो two x square plus ten mod x plus four divided by x square plus five mod x plus three है, इसका रेंज क्या होगा। जी हाँ, तो आइए पहले फाइंड करते हैं रेंज ऑफ दिस फंक्शन। तो रेंज ऑफ दिस फंक्शन के लिए मैं कुछ सिंपल सा स्टेप्स यहाँ पे करूंगा जो कि बहुत आसानी से आपको रेंज निकालने में मदद करेगा। तो सबसे पहले मैं टू का फैक्टर कॉमन ले लूंगा जो कि होगा x square plus five mod x plus three. Three मैंने इसीलिए ले लिया क्योंकि हमारा जो नीचे वाला एक्सप्रेशन है वो उससे मैच कर जाए। तो x square plus five mod x plus three से हम इसे डिवाइड कर रहे हैं। तो डिवीजन के बाद जो हमारा एक्सप्रेशन बचेगा वो कुछ इस प्रकार से दिखेगा दोस्तों। जी हाँ, अब देखिए, अब यहाँ समझने की कोशिश कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे। ये जो डिनोमिनेटर का टर्म है x square plus five mod x plus three, इसे हम लोग परफेक्ट स्क्वायर के रूप में भी लिख सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं एक्स स्क्वायर को मॉड एक्स स्क्वायर के रूप में लिखना चाहूँगा ताकि मैं यहाँ पे कंप्लीटिंग द स्क्वायर कर सकूँ। तो this will become mod x plus five by two the whole square minus, यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बाई फोर बन के आएगा, बट हमें चाहिए थ्री, हमें चाहिए थ्री, ठीक है। तो three minus twenty five by four means आपका बनेगा माइनस थर्टीन बाई फोर यहाँ पे, ठीक है। कोई चिंता की बात नहीं, कोई फिक्र की बात नहीं है। तो दोस्तों आइए समझते हैं इस पूरे एक्सप्रेशन में, इस पूरे फंक्शन में, इसको मान लीजिए मैं एफ ऑफ एक्स कहता हूं, इस पूरे फंक्शन में टू तो चेंज होने वाला नहीं है, टू तो फिक्स है, ये न्यूमरेटर भी फिक्स है। तो जो पूरा का पूरा फंक्शन का जो रेंज है वो इस पर डिपेंड करता है, है ना। तो जब ये मिनिमम होगा तो पूरा का पूरा फंक्शन, ये पूरा का पूरा फंक्शन मैक्सिमम होगा, करेक्ट, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे, मैं सबसे पहले फोकस करूंगा कि two divided by x square plus five mod x का रेंज क्या है। इससे हमें पूरे फंक्शन का भी रेंज मिल जाएगा। तो चलिए इसको जी ऑफ एक्स कहते हैं बहरहाल। तो यहाँ पे ये जो पार्ट है, इस पार्ट की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी, इस पार्ट की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो तब होगी जब हमारा ये एक्सप्रेशन, ये एक्सप्रेशन इन्फिनिटी को जा रहा हो। जी हाँ, ये पूरा एक्सप्रेशन हमारा जब इन्फिनिटी को जा रहा होगा तो इसकी वैल्यू मैक्सिमम होगी, ठीक है। तो ये जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो होगी इसकी इन्फिनिटी। तो जब आप एक्स इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी की तरफ लेते हो तो ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन बहुत ही बड़ा हो जाएगा। तो इसका ये मतलब है दोस्तों कि इसकी जो मैक्स वैल्यू होगी वो होगी इन्फिनिटी। इसकी जो मिन वैल्यू होगी वो क्या होगी, इसकी मिन वैल्यू तब आएगी जब दोस्तों एक्स जीरो होगा और वो वैल्यू हो जाएगी थ्री, तो मिन वैल्यू इसकी हो जाएगी थ्री।
कहने का यह मतलब है कि जो जी ऑफ एक्स है इसकी मैक्स वैल्यू हो जाएगी, इसकी मैक्स वैल्यू हो जाएगी टू बाई थ्री, ठीक है, और मिन वैल्यू हो जाएगी, मिन वैल्यू हो जाएगी जीरो। क्यों? क्योंकि जब आपको मिन वैल्यू चाहिए तो आपका डिनोमिनेटर मैक्स होना चाहिए और मैक्स तो आपका इन्फिनिटी है। पर दोस्तों ध्यान रखने वाली ये बात है कि ये जीरो को अचीव नहीं करेगा। तो अगर ये जीरो को अचीव नहीं करेगा तो हमारा जो जी ऑफ एक्स है उसका जो रेंज होगा, जो range of g of x है वो होगा जीरो से two by three, zero exclusive, two by three inclusive, ठीक है। इसका ये मतलब है कि जो हमारा फंक्शन है एफ ऑफ एक्स उसका रेंज क्या होगा? तो दोस्तों हमको टू माइनस फोर करना है, तो ये हो जाएगा two minus zero, two minus zero basically हमारा राइट लिमिट होगा, और two by three minus two minus two by three हमारा इंटरवल का लेफ्ट पॉइंट होगा। तो बेसिकली ये बन जाता है four by three to two, four by three to two, four by three included, two is excluded, ठीक है। अब क्या, क्या ये लाई करता है जीरो से पाई के बीच में? जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल लाई करता है। वन पॉइंट थ्री थ्री और टू के बीच का कोई भी नंबर आप उठा लो तो जीरो से पाई के बीच में ही लाई करता है। इसका क्या मतलब है दोस्तों? इसका ये मतलब है कि अब हम इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन को सेफली लिख पाएंगे। जी हाँ, इसको हम सेफली लिख पाएंगे। अब तो उसको अगर हम सेफली लिख पाएंगे तो कैसे लिखेंगे? तो जी हाँ, अब हम उसको लिख पाएंगे two minus two divided by x square plus five mod x plus three, okay. और यहाँ ध्यान रहे कि एक नेगेटिव साइन था, ठीक है। तो चलिए आइए इसको अब और भी एक्सपैंड करते हैं। तो minus two plus two x square five mod x plus three, यहाँ भी आपको मिलके आएगा two by nine mod x minus two, minus two minus two cancel हो जाएगा, इनफैक्ट टू और टू भी कैंसिल हो जाएगा। तो हमारा फाइनली जो एक्सप्रेशन सिंप्लीफाई होके आएगा वो कुछ इस प्रकार से दिखेगा, ओके। तो आइए इसको तो अब सिंपल है सॉल्व करना। तो यहाँ पे x square minus four mod x plus three equal to zero, जिसको हम फैक्टराइज कर सकते हैं mod x minus one times mod x minus three equal to zero, जो कि फर्दर देता है हमें value mod x equal to one, which means x is plus minus one, और mod x equal to three, which is, which means x is equal to plus minus three. जी हाँ दोस्तों, अब टोटल जो हमारे x के वैल्यू आ गए हैं उनको मल्टीप्लाई करते हैं। So what is the product? जो प्रोडक्ट होगा वो होगा one into minus one into three into minus three. जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर निकल के आएगा नाइन। तो ये है न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चन जिसमें हमारा प्रोडक्ट निकल के आता है नाइन। तो आशा करता हूँ दोस्तों यहाँ पे आपको INVERSE TRIGONOMETRIC FUNCTION के कुछ प्रॉपर्टीज, इनफैक्ट रेंज निकालने के कुछ तरीके और कैसे हम बचें किसी भी INVERSE TRIGONOMETRIC FUNCTION के प्रॉपर्टीज को मिसयूज करने से, वो हमने यहाँ पे सीखा। Thank you so much for watching. Bye bye, take care, stay safe.